14 दिसंबर से पुतीन योक्रेन में फाइनल आपरेशन लाँच करेंगे और नैटो को डर है कि पुतीन के अंतिम प्रहार का मतलब परमानू हाहकार ही होगा पहली बार नैटो चीफ ने योक्रेन को लेकर बुरी खबर आने की चितावनी दिये और पेंटेगन से लेकर क्रेमलिन तक अगले 10 दिनों में एटमी जंग शुरू होने के सिगनल मिल रहे हैं पीच क्रेमलिन की ओर से बयान आया है कि पुतीन नैटो पर हमला करके सिर्फ 15 मिनट में युद जीतने का तरीका जानते हैं तो क्या अगले 10 दिनों में महा विनाश के वो 900 सेगिंज आने वाले हैं 14 दिसंबर 2003 यूखरेन पर पुतन का आखरी प्रहार 14 दिसंबर 2003 एटमी जंग की काली तारीक 14 दिसंबर 2003 यूखरेन युद का अंत होगा या तीसरा विश्वियत प्रारंब होगा क्रेम्लिन में आपातकार पुतन का फोन स्विच आफ पुतन का रेड़ अलोर्ट दस दिन तक डोंट डिस्टर 14 दिसंबर को पुतन उत्खोश बाइडन के खर में एन्विस फोर्ट 15 अन्व प्रश्ञा अन्वम्लिन 16 कर दो कर दो